हमें इंटीग्रेट करना है अंडर रूट के अंदर x अपॉन में a cube minus x cube. ये देखने में लग सकता है थोड़ा हार्ड, लेकिन ये है बहुत आसान। आसान मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अगर आप इसको ऐसे लिख दोगे ना, under root x upon में अंडर रूट के अंदर a cube minus x cube, तभी आपको थोड़ा ईजी लगने लगेगा। अगर अभी भी नहीं लग रहा तो मैं एक काम कर सकता हूँ। देखो एक चीज़ आपको पता है कि x की पावर थ्री बाई टू को डिफ्रेंशिएट करने पे अंडर रूट एक्स आता है, मतलब x की पावर वन बाई टू आता है। साथ में कांस्टेंट वैल्यू भी होगी मानता हूँ, लेकिन ये आता है, है ना। तो अगर मैं नीचे ये ला दूँ x की पावर थ्री बाई टू, उसे मैं टी लेट करके ऊपर वाला तो मैं कैंसिल कर सकता हूँ, है ना। तो मैं ला सकता हूँ, क्या पॉसिबल है? तो आंसर है हाँ बिल्कुल है। कैसे? ऐसे देखो, अगर मैं इसको ऐसे लिख दूँ तो ए की पावर थ्री है ना, इसको मैं लिखने वाला हूँ ए की पावर थ्री बाई टू की पावर टू, एक ही बात है, माइनस का माइनस एक्स की पावर थ्री है ना, तो एक्स की पावर थ्री बाई टू की पावर टू। बस ऐसा मैंने क्यों किया अभी बताया था मैंने। अगर मैंने कहा था कि नीचे अगर एक्स की पावर थ्री बाई टू होती तो मैं टी लेट करके उसे, जो ऊपर है एक्स की पावर वन बाई टू ही तो है ही, अंडर रूट का मतलब वही तो होता है, तो मैं उसे कैंसिल कर सकता था। अब देखो मैं ले आया जो चाहिए था, तो लेट करने वाला हूँ मैं एक्स की पावर थ्री बाई टू को t. On differentiating both side हमें क्या मिलेगा, पहले पावर लिख दो, फिर पावर में माइनस वन करो, three by two minus one मतलब वन बाई टू आएगा, तो हमें एक्स की पावर वन बाई टू, फिर एक्स का dx मिलेगा, टी का डी टी मिल जाएगा। तो यहाँ से मुझे dx की वैल्यू क्या मिल रही है, टू अपॉन में डिवाइड में आएगा थ्री, थ्री और डिवाइड में आ जाएगा हमारा एक्स की पावर वन बाई टू और डी टी, ये मिलेगा हमें। तो ये पुट कर दो इसमें, इसे कुछ मान लो, इसको आई मान लेते हैं, तो हमें आई क्या मिलेगा, आ, ये हमारा आई ही है ना, ये वाला चेंज ही तो किया हमने। तो यहाँ पे क्या है, एक्स की power under under root x है ना, उसको मैं लिखने वाला हूँ एक्स की पावर वन बाई टू, एक ही बात है, बस देखने में अच्छा लगा इसलिए किया मैंने। अंडर रूट के अंदर ए की पावर थ्री बाई टू का होल स्क्वायर और क्या है माइनस एक्स की पावर थ्री बाई टू, जिसे हमने टी लेट किया है, तो टी का होल स्क्वायर लिखूंगा मैं यहाँ पे। और dx की वैल्यू क्या है हमारे पास जो निकाली है हमने, थ्री सॉरी टू अपॉन में थ्री एक्स की power one by two d t, ये निकाली है वैल्यू हमने, है कि नहीं। तो यहाँ यहाँ पे भी एक्स की पावर वन बाई टू है, यहाँ पे भी ये कैंसिल कर दो, वन टू बाई थ्री तो कॉन्स्टेंट है, काम करो बाहर ही निकाल लो इसको। तो हमें क्या मिलेगा, I is equal to two by three integration one upon में under root के अंदर ए की पावर थ्री बाई टू की power two minus t square d t. क्या इसे इंटीग्रेट नहीं कर पाओगे आप? बताओ। फॉर्मूला ये रहा, दिखाया था मैंने स्टार्टिंग में आपको। यहाँ पे मेरा ए क्या है, ए मेरा ए की पावर थ्री बाई टू है और एक्स क्या है, टी है, तो पुट कर दो। फॉर्मूला हमारा बन रहा है sine inverse x by a का, तो साइन इनवर्स एक्स क्या है हमारा, एक्स हमारा टी है, तो टी अपॉन में ए क्या है हमारा, ए हमारा ए की पावर थ्री बाई टू है, ठीक है, प्लस सी, ये हमारा आंसर आ चुका है। बस आपको टी की वैल्यू पुट करनी है जो लेट की थी आपने, टी हमारा एक्स की पावर थ्री बाई टू है ना, तो यहाँ पे मैं लिखने वाला हूँ साइन इनवर्स एक्स की पावर थ्री बाई टू अपॉन में ए की power three by two plus c, ये हमारा आंसर आ गया। बस आपने एक चीज़ छोड़ दी है वो और नोट कर लो, यहाँ पे टू बाई थ्री भी है तो इंटू टू बाई थ्री भी कर दो, यहाँ पे भी टू बाई थ्री कर दो, अब ये कंप्लीट हो गया, ठीक।